लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए की महाविकास आघाडी सरकार और CID की भूमिका पर भी सवाल उठाया और करनाला बैंक का लाइसन्स रद्द करने और दोस्यों की संपत्ति जब्त कर खाताधारकों का पैसा चुकाने की मांकी इस दोरान पुलिस ने कांतीरालकडू को हिरासत में ले लिया हलांकि बाद में उ दोर दिया गया, देखे रिपोर्ट गरना प्र deber कि जब्शalley का जोताती जोताती कि सिर रेहर दोरान प्रों का लेखे र्तातार थेर भめてर जपकर्ण Salesforce करनाला सहकारी बैंके 50,000 से अधिक निवेश्कों को न्याय दिलाने की मान गर्मा गई है आज पनवेल संगर समीती के अधियक्ष कांतिलाल कडू ने कलमबोली सरकल पर चक्का जाम आंदोलन किया और बैंक घोटाले के दोसियों को ततकाल गिरफतार करने की मांग की भारी पुलिस बंदोबस्त के बीच चले सांदोलन में सैक्रों बैंक खाताधारक भी शामिल हुए कांतिलाल कडू ने कहा कि बैंक निवेशक मुसीबत में हैं लेकिन घोटाले की जाच कर रही CID संचालकों के गिरफतारी को लेकर गंभीर नहीं है कांतिलाल कडू ने मांग किया कि जिन जिन संचालकों ने निवेशकों के पैसों पर डाका डाला है उनकी संपत्ती जबत कर खाताधारकों का पैसा वापस दिया जाना चाहिए उन्होंने स्थानी बीजेपी नेताओं के आंदोलन और प्रयासों को दिखावटी बताते हुए उस पर सवाल उठाया और निवेशकों को भरोसा दिलाया कि जब तक खाताधारकों का पैसा नहीं मिल जाता पनवेल संघर समिती चुप नहीं बैठेगी आंदोलन के बाद पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया हलाकि उससे पहले कांतीलाल कडू ने क्या कुछ कहा आईए सुनाते हैं इरो वापर केलाये जांचाना वने गुने दाखल धालेद जांचाना वने जाले नाइए पर त्यानी पन पैसे वापर लेद तर जाना काईदयाच्या चावकटित बसतो है कि मान त्यावडे ना तरी सियाईडी ना अटक कराव जे कोनी आरोपी आस्तिल जे आरोपी काईद्याचा चाउकाटी द बसत नस्तिल पन बैंकेचे पहिशे वापर लेत असा शब्द CID चा तपाशिक अधिकारी रजनी सरोधे मेडम यानी दिला होता कि लवकरात लवकरामी आटक सत्र सुरू करतू है त्यानी आध्याप उनाला याटक केली नहीं आनि मा काईद्यावरचा विश्वास उड़ूने गरह खात्याची प्रतिमा अधिक मलीन होने राज्या सरकार वर अविश्वास लोखांचा वेक्तो होने केंद्र सरकार जोप निद्रीस्ते चला जाग करना सथी अच्या सगल्या ठेवीदा रंचा उसपूर्त सहबागान हमें अंदोलन की गौरतलावे के 537 करोड के कथित करनाला बैंक घुटाला केस में ED बैंक अध्यक्च और शेकाप नेता विविक पाटिल को गिरफतार कर चुकी है जबकि 18 संचालकों के गिरफतारी होनी अभी बाकी है कांतिललकडू ने कहा कि CID इस मामले में जानबूच कर ढिलाई कर रही है उन्होंने कहा कि राजसरकार को ततकाल पहल कर करनाला बैंक के खाताधारकों की जमापूजी वापस दिलानी चाहिए कांतिललकडू ने यह भी चेताओनी दी कि यदि सरकार और CID ने जल्द गिरफतारी और कारवाई नहीं की तो इससे और भी तिब्र आंदोलन होगा यह पन माहित ने इडी ला भी टलो कोणा भी टलो माहित ने या पनवेल संगर समिति ने त्यानाथ एचासाथी बैटका गेवून वसुन निकरनला उन के लिए ते पात्सलाग मिलावे एचासाथी पहली मागनी का है पहला पाहूल है कि आता बैंके चा परवाना रद्द के नाखिए करन बैंकेचे अर्ठीक वेवर झालेले नहीं यह रिकवरिज आलेली नहीं यह से बैंक मुर्टा है पनि लेन अशास टेजला बैंक आली रिजर्वे बैंक चि rightly पीसर रद्द कृतें बात्य काम है ते विधार्द रहना पंष्य देन। ते ना हमाला आटको हो मा बूरो रिपोर्ट टीवी वन इंडिया बूरो रिपोर्ट टीवी वन इंडिया